Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो अभी जो है सुबह के सवा छः बज रहे हैं। बहुत जल्दी मैं आज उठ गई थी, अंधेरे अंधेरे में ही थोड़ी सी वॉक कर ली। सुबह के टाइम ना अभी एकदम से उजाला नहीं होता, अंधेरा अंधेरा रहता है इस टाइम तक भी, और शाम को भी बहुत जल्दी अंधेरा हो जाता है। भाई सर्दी आने वाली है, असर दिखना स्टार्ट हो चुका है। तो फ्रेश भी हो गई थी, वॉक भी कर ली थी, ब्रश भी कर लिया, फेस वॉश भी कर लिया। तो दिया सो रही है, थोड़ा सा लेट का टाइम है अभी स्कूल का, पेपर चल रहे हैं उसके, साढ़े आठ जाना होता है, वैसे साढ़े सात का है। तो मेरे को बहुत जल्दी उसको उठाना पड़ता था, अपने साथ साथ ही मैं लंच तैयार करती रहती थी, वो थोड़ा सा अपने आप को पैम्पर करती रहती थी। मतलब बच्चे की आँखें होती हैं ना अध खुली सी, तो वो अपने आप को थोड़ा खुद ही पैम्पर करती रहती थी। बीच बीच में मैं आवाज़ें लगाती रहती थी उसको जगाने के लिए। तो अभी आराम से सो रही है, मैं उसको सात बजे के करीब उठाऊंगी। डेढ़ घंटा इनफ रहता है बच्चों को तैयार करने में, उसको ब्रेकफास्ट कराने में। तो रात को बनी थी पालक पनीर की सब्जी जो बच रही है अभी, लेकिन मैं दिया के लिए बनाऊंगी गोभी का पराठा और खा के वो जाएगी पराठा और जैम। और ये जो सब्जी है मतलब गोभी जो है वो मतलब पराठों के लिए काफ़ी ज़्यादा है, तो मैं बाकी बची हुई गोभी की गोभी आलू की सब्ज़ी बना दूंगी, लंच में काम आ जाएगी वो। तो आज का जो लंच है, ब्रेकफास्ट है, वो एकदम डिसाइड हो चुका है और मैं तो खुद रात की पालक पनीर की बची हुई सब्ज़ी पराठे के साथ खा लूँगी। तो ये देखिए हमारी जो गोभी है वो कट हो चुकी है, दोनों को मैंने अलग-अलग कर लिया था। वो सब्जी की है येलो टोकरी वाली, और ये जो है अच्छे से मैंने वॉश करके यहाँ पर डाल दिया है चॉपर में। थोड़ी थोड़ी सी छोटी छोटी सी गोभी मैंने कट करी है और पराठे बनेंगे, एक या दो पराठा बन जाएगा मुश्किल से ना। बहुत ही मतलब मैं नाप तोल के चीज़ें बनाने की कोशिश करती हूँ ताकि बिल्कुल वेस्ट ना जाए। यहाँ पर मैंने चॉपर में गोभी को अच्छे से चॉप कर लिया है, बहुत बढ़िया तरीके से हो जाती है इसमें ना। आप काफ़ी सारी गोभी भी इसमें दो से तीन बार में कर सकते हो, चार से पाँच लोगों के लिए ना आराम से हो जाएगा। बहुत मतलब शार्प होते हैं इसके ब्लेड। मेरा ये दूसरा चॉपर है, इससे पहले जो था वो टूट गया था, ख़राब नहीं हुआ था, टूट गया था। अभी भी मैंने वो संभाल के रखा हुआ है। और फिर इसके बाद गोभी में मैंने डाल दिया है प्याज, थोड़ा सा मसाले ऐड करूँगी। मसाले में नमक डालूँगी, थोड़ी सी लाल मिर्च डालूँगी, हल्का सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी खटाई, थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हल्दी, ये सब डालने के बाद इसको मैं कर दूँगी अच्छे से मिक्स। तो इसमें आप हरी मिर्च भी डाल सकते हो अगर आप खाते हो, तो मैं दिया के लिए बना रही हूँ तो इस वजह से नहीं डाल रही हूँ। मसाले भी मैं बहुत लिमिटेड डालती हूँ क्योंकि ये खाती ही नहीं है। और चॉप भी मैंने बहुत बारीक बारीक करी है ताकि इसको ये ना लगे कि सब्जी सी बना दी मैंने, मतलब पराठे सब्जी के बना दी। आलू के तो शौक से खा लेती है, पनीर के भी खा लेती है, बाकी चीज़ों में नखरे दिखाती है। और मेरी मम्मी ना बहुत अच्छे गोभी के पराठे बनाती है, तो नेहा अब जैसे सर्दियों में आएगी तो उसकी यही एक फरमाइश होती है, गोभी के पराठे मम्मी के हाथ हाथ के और सरसों का साग वगैरह ना।
और सर्दियों में अच्छा भी लगता है धूप में बैठ के नाश्ता करो, हमारा तो पीछे अच्छा खासा गार्डन है। तो आज मैं ना दो लेयर के पराठे बनाऊँगी, आराम से मतलब पतला सा एक बनाऊँगी ताकि स्कूल टिफ़िन में ये अच्छे से खा ले, सॉफ्ट सॉफ्ट सा पराठा, जो कि लेयर वाला ही पॉसिबल है। आपको पता ही है गोभी का पराठा थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, आलू का तो बन जाता है, गोभी का थोड़ा सा वैसा रहता है। और जो मैंने अपने लिए बनाया था ना, बाद में जब दिया स्कूल चली गई थी, वो मैंने एक ही लेयर का बनाया था, मतलब एक ही लोई का बनाया था। तो यहाँ पर मैंने पराठे को बेलना स्टार्ट कर दिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से गोभी का पराठा कोई डिफ़िकल्ट काम नहीं है, सबको ही आता होगा। लेकिन मेरे को अच्छा लगता है कि मैं आज ब्रेकफास्ट में क्या बना रही हूँ, लंच में क्या बना रही हूँ, डिनर में क्या बना रही हूँ, ये सब चीज़ें दिखाना। दियो चप्पल लेके यहाँ से हटो। मैं बीच बीच में वॉइस ओवर करते वक्त दियो को इंस्ट्रक्शन भी देती जा रही हूँ। दिया जो है आ गई थी अंदर, आजकल वो हुई माता की फ़ोटो लग रही है ना, तो चप्पल उतारना ये भूल जाती है, तो बार बार टोकना पड़ता है यार बच्चों को। तो यहाँ पर हमारे पराठे पे हम लगा देंगे ऑयल और इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो गोभी का पराठा मेरे यहाँ तो दूसरी या तीसरी बार बना है ये। आप इसको आम के अचार के साथ, हरी चटनी के साथ खाए, बहुत टेस्टी लगता है, या फिर सिंपल ऊपर से बटर लगा के खाओ, बहुत बढ़िया लगता है सच में। लेकिन कोई और अगर बना के दे तो खुद से बना के मज़ा नहीं आता। मम्मी के हाथ के यार बहुत अलग ही चीज़ होती है वो, है ना। देखिए यहाँ पर मैंने दूसरा पराठा सिंपल वाला भी डाल दिया है सेकने के लिए। जैसे ये बन गया तो यहाँ पर हम इस पर लगा देंगे खूब सारा जैम, जो कि दिया को बहुत ज़्यादा पसंद है। किस किस के बच्चों को जैम पराठा पसंद है, आज भी जो खुशी खुशी खा लेते हैं, बताना मुझे कमेंट करके। तो जैम यहाँ पर लगाने के बाद मैंने कुछ इस तरीके से इसको रोल करना स्टार्ट कर दिया है और इसको हम दे देंगे दिया को। और उसके बाद हम इसका लंच बॉक्स जो है पैक कर लेंगे, फिर इसको तैयार करना स्टार्ट करेंगे। तो उस दिन मैं आपसे बोल रही थी ना, मैं भूल गई हूँ इसको क्या कहते हैं, तो कई लोगों ने बोला था बटर पेपर। तो ये बटर पेपर नहीं है, इसमें बटर पेपर भी आता है यूनी रैप में, लेकिन ये बटर पेपर नहीं है, ये पेपर रोल ही है, रैपिंग पेपर। और इसमें हमने इसको अच्छे से रैप कर लिया है और अभी टिफ़िन में रख देंगे। तो टिफ़िन ना इसके पास तीन तीन टिफ़िन है अलग अलग, इसको मैं चेंज करके देती रहती हूँ। और एक मैंने ये चुपा चुप इसमें ऐड कर दिया जो कि इसका फेवरेट है, मेरा भी फेवरेट है, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। फिर अंदर आ चुके हैं हम, ये नाश्ता कर रही थी तो मैंने कहा चलो बिस्तर समेट लेती हूँ तब तक। बहुत सारे काम होते हैं सुबह भी, रात को चाहे जितना मर्जी घर समेट लो, जितना मर्जी सजा लो संवार लो, चीज़ें अपनी अपनी जगह पे रख दो, लेकिन सुबह फिर ऐसा लगता है यार फिर से नई शुरुआत करनी पड़ेगी ज़िंदगी की, है ना। तो बस मैं यहाँ पर ब्लैंकेट वगैरह हटा रही हूँ। ब्लैंकेट दो रखती हूँ मैं, एक ये ओढ़ती है एक मैं ओढ़ती हूँ, लेकिन देखती हूँ इसका तो साइड में पड़ा रहता है और ये मेरे पास ही घुसी रहती है रात को, और मुझे बड़ी खुशी होती है सच में। तो ये वाले जो ब्लैंकेट है पूरी गर्मी ओढ़े गए हैं, एसी चलता था इस वजह से। तो अभी मैं एक ही सिंगल मोटा वाला निकालूंगी क्योंकि रात के टाइम पे बहुत ठंड लगती है, सच में बहुत ठंड लगती है। अब हमारे इधर का एरिया जो है ना काफ़ी ग्रीनरी वाला है और काफ़ी मतलब यहाँ पर खुला खुला है, मैदानी एरिया है तो इस वजह से बहुत ठंड रहती है। मेरी मम्मी के घर के पास तो बिल्कुल सामने ही मैदान है, दशहरे का मेला लगता है तो वहाँ तो बहुत ही ज़्यादा ठंड हो जाती है। और जगह के मुकाबले एकदम एंट्री करते ही ना हमारे एरिया में एकदम शीत लहर सी होती है। तो बस इस वजह से मोटा वाला कंबल निकालूँगी, दिवाली के बाद ही निकालूँगी ताकि अच्छे से धूप वूप लगवा सकूँ। और फिर इसके बाद मैंने झाड़ू भी लगानी स्टार्ट कर दी है क्योंकि ये अभी भी ब्रेकफास्ट कर रही है और टाइम जो है हो रहा है पौने सात मतलब सवा छः बोल रही थी हाँ पौने सात का टाइम हो रहा है। यहाँ पर ये देखिए, मैंने सोचा था इसको सात बजे उठाऊँगी लेकिन ये जल्दी उठ गई थी, क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने झाड़ू लगा ली है, पोछा नहीं लगाया था और ये मैंने इसको तैयार करना स्टार्ट कर दिया। मैंने काफ़ी सारे काम किए, थोड़ा बहुत समेटा, गंदे कपड़े सारे वॉशिंग मशीन में डाल दिए और भी चीज़ें मैं साथ के साथ सेट करती जा रही थी जब ये ब्रेकफास्ट कर रही थी। अब लास्ट में मैं इसको फटाफट से तैयार करूँगी और मज़े आते हैं इसके संग, मैं बहुत मस्ती करती रहती हूँ। सुबह सुबह ना टीवी चला के बैठ जाती है। मैं भी पहले ऐसी करती थी, जब मैं स्कूल जाती थी मैं टीवी चला के तैयार होती रहती थी। सेम आदत इसकी भी है। और टाइम हो गया स्कूल छोड़कर आने का, तो मैं बच्चों की तरह बैग टांग के खुद ही जा रही हूँ। बॉटल भी मैंने टांग ली है, स्कूटी की चाबी घुमाते हुए हम चल पड़े हैं स्कूल चले हम। ये गाना कितना चला था बीच।
मगर बात करने को जी चाहता है। बड़ा आशिकी का असर छोड़ जाऊँगा तेरे चेहरे पे।
सो आप भी सोच रहे होंगे अचानक से ये क्या शुरू हो गया था गाने शाने। तो देखिए दिया जब स्कूल चली जाती है, मैं उसको छोड़ कर आ जाती हूँ, तो उसको छोड़ कर आने के बाद पाँच से दस मिनट में आराम से रिलैक्स होकर बैठती हूँ। कभी कभी वो कुछ खाने को छोड़ जाती है तो मैं उसी टाइम उसको फिनिश कर देती हूँ। बहुत थोड़ी थोड़ी चीज़ें छोड़ के जाती है। अभी आज तो नहीं छोड़ के गई थी। और टीवी देखती हूँ जो कि वो खुला छोड़ के चली जाती है, तो गाने लगा लेती हूँ जो मुझे पसंद होते हैं। रोज़ मतलब जैसे हम गाने लगाते हैं तो वो हमारा मतलब यूट्यूब में वो चीज़ें रिपीट रिपीट होती है, तो मैं रिपीट रिपीट कुछ ना कुछ गाने सुनती रहती हूँ। और मेरे जैसे ना बहुत सारी लेडीज़ होंगी, बहुत सारी लड़कियाँ होंगी जो कि ऐसे ही काम करती होंगी, उनको बड़ा मज़ा आता होगा। और मेरे यहाँ तो शुरू से जो है कुछ इसी तरीके का माहौल रहा है। पापा हमारे उठने से पहले ही जो है गाने चला लेते थे। कभी कभी तो बहुत इरिटेटिंग होता था, स्पेशली संडे वाले दिन इतनी प्यारी होती थी नींद, और गाने सुबह सुबह पापा चला लेते थे पुराने पुराने। मम्मी भी बहुत सुनती थी, बड़ी मम्मी भी, मेरी मौसी भी, मतलब सबके घर में कुछ ऐसे ही माहौल था। मेरे मामा का जो है काम था मतलब म्यूज़िक सिस्टम बनाने का, अभी भी है, तो सबके घर में ही अच्छी अच्छी चीज़ें थी गाने बजाने सुनने की। और ये देखिए मेरा जो काम था वो डन हो ही चुका था, तो मैंने पराठे बना लिए अपने लिए, एक गोभी का बनाया और एक सिंपल सा, और साथ में पालक पनीर की सब्जी। आप लोग भी आ जाइए खा लीजिए। फिर उसके बाद मैंने ज़्यादा आगे शूट नहीं किया, और जैसे कि मैंने बोला था कि मैं लंच में आज आलू गोभी की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, तो मैंने बना ली है। दिया को लंच करवा भी दिया है, स्कूल से आ गई थी वो, मैं लेकर आई थी। और यहाँ पर दिया जो है अपना टीवी देखने में बिज़ी है, और साथ ही साथ कुछ और भी उसका चलता ही रहता है। बस ये है रिमोट उसके पास से इधर से उधर कहीं नहीं जाना चाहिए, भले ही देखे ना वो अपनी पसंद का, लेकिन मैं अपनी पसंद का कुछ नहीं लगा सकती उसके आने के बाद। देखिए बिज़ी है, पेपर कल उसका लास्ट है जीके ओरल का, फिर तो दिवाली की छुट्टी पड़ी जाएगी। शाम के ना साढ़े चार के करीब का टाइम हो रहा है, मैं बाहर देखने आई थी। कभी-कभी ना टाइम कटता नहीं है तो हम सोचते हैं देखो बाहर कोई खड़ा होगा हम भी खड़े हो जाए, तो बस कोई नहीं था तो मैं यहीं पर बैठ गई, अपने हाथों को देख रही थी। मेरे हाथ में ना पता नहीं क्या हो रहा है, तो बस वो ही देख रही थी, ऐसा कुछ खास अपनी लकीरों को नहीं देख रही। लकीरें तो बनती बिगड़ती रहती हैं, इनको क्या देखना है, इन पे क्या भरोसा रखना। और घर बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रहा है, आप देख ही सकते हो, बारिश की वजह से ज़्यादा गंदा हुआ है। दो तीन साल से ना बहुत बारिशें पड़ रही हैं, मेरा घर भी बहुत गंदा हो गया, लेकिन अब बाद में ही करेंगे पुताई। इस महीने बस बजट थोड़ा सा हो गया ऊपर नीचे, वरना इसको भी हम थोड़ा सा सुधार लेते घर को भी। कई सारे लोग तो कमेंट करते हैं झोपड़पट्टी में रहती है, ये है वो है, तो भैया चलो ठीक है, हम झोपड़पट्टी में रहते हैं। मुझे अपनी झोपड़पट्टी बहुत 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 ज़्यादा प्यारी है और मेरे लिए किसी महल से कम नहीं है। सबके लिए उनका घर स्पेशल होता है और मेरे लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। दीपक का घर है ये, मेरी ससुराल है ये, और दीपक की बहुत सारी यादें हैं इस घर में, जिसको कोई चाहे भी ना नहीं मिटा सकता सच में। मेरे को कई लोग बोलते हैं और मम्मी भी मेरी बोलती हैं कि घर बेच दे, कहीं अच्छी जगह ले ले, नहीं, लेकिन मैं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती इस चीज़ पे। मेरे को बहुत बहुत लगाव है, बहुत ज़्यादा प्यार है। पहले मैं इस घर में ना, जैसे दीपक ऑफिस चले जाते थे, घर में कोई नहीं होता था, मैं बहुत डरती थी, बहुत अकेले रहने में ही बहुत ज़्यादा डरती थी। लेकिन आज का टाइम देख लो, मैं अकेले रहती हूँ, सब कुछ मैनेज करती हूँ और कोई भी नहीं होता घर में, तब भी मतलब मैं अकेले रहती हूँ। तो चलो इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। होप सो आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, bye bye.